हे गाईज वेलकम बैक वापका अपना चैनल शेपर एडूकेशन और मैं आपका दोस्त आपका मेंटॉर सी यह बोहित्ता पडिया और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इन फाक्ट हम कंट्विल कर रहे हैं हमारे एक टॉपिक हमारे एक चाप्टर जो मने पहले स्टार्ट किया थ एक बार में बेजिक इंट्रोडक्शन दिया था साथ साथ में मैंने फाइनल अकाउंट का एक इलस्ट्रेशन भी आपको कराया था आज उसी सफ़र को हम जारी रख रहे हैं उसी जर्नी को हम कंटिनू कर रहे हैं और आज हम करेंगे इलस्ट्रेशन अबर सेकेंड और जाधा डाइन वेस्ट किये भी आप स्टार्ट करेंगे एक बार मैं कुछ इलस्ट्रेशन करवा के छोड़ दूँगा फिर मैं आप लोगों का वेट करूँगा कि आप में से किसको एक्सराइस के कौन से क्वेशन नहीं आया है उन क्वेशन के डाउट्स का आप खाली जिक में दिए वे क्वेशन को मैं अपने नेक्स वीडियो में सेलीशन के साथ आपके सामने पर जली करूँगा ठीक है बच्चा तो चलिए आज हम स्टार्ट करेंगे इलस्ट्रेशन के साथ में जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ यहां आपको दिखेगा फोड़ा कम स्क्रीन छोट इसे दिखने लग जाए ठीक है सो मैं इसको बीच में थोड़ा सा जूम करूंगा जिससे मैं शायद आपके लिए थोड़ा सा इंट्रस्टिंग यह बना पाऊं हाहा चलिए यह मैंने आपके लिए थोड़ा से इसको बढ़ा किया है चेक करिए भाईया आपको दिख रहा है करें नहीं दिख रहा है सो यह हम इलस्ट्रेशन अबार सेकें यहां पर करने वाले ठीके मैं इलस्ट्रेशन मैं सेकें आपके रहा है कि हमें स्टाट कर रहा है दा फॉलॉइंग फिर हमें कहा गया है कि उनकी balance sheet हमें दे रखी है बट यहाँ पे कुछ important notes पे ध्यान देना हमें balance sheet के अंदर already trading account का balance दिया हुआ है trading account का balance दिया हुआ है मतलब हमें trading account बनाना है बट अगर उसके adjustment होगे तो ही अगर adjustment होगे तो ही बनाएंगे ज्यादा दिमाग लगाए नहीं तो अगर question में भी दे रखा है आपको की भईया revise trading account बनाईए मतलब trading account बना दीजिए जो trading account का balance आपको दे रहे हैं उसको आप start करिए और उसके बात में कुछ adjustments हमें दियेंगे उसे हम solve करेंगे हमारे sum को start करने के लिए ठीक है चलिए तो हमें बनाना है trading account हमें बनाना है penal account हमें बनाना है current account हमें बनाना है बैलेंशीट तो आपको दिखेंग आपको प्रजेंटेशन के साथ बनाऊगे मतलब आप पूरा लिख होगे revised trading account of partnership firm of Jay and Vijay as on 31 2017 वैसे P&L account of partnership firm of Jay and Vijay as on 31st March 2017 आपको perfectly लिखना है debit credit particulars amount सब कुछ अच्छे से बनाना है क्योंकि आपको 12 देना है आपका बोर्ड जे भी pending राइट बच्चास प्लीज मेक शॉर्ड यू मेक बेस्स प्रेजेंटेशन राइट आप प्रेजेंटेशन बहुत अच्छे से रखते रही राइट चलिए समस्टार्ट करेंगे हमारे टॉपिक के साथ में हमारे illustrations के साथ में हमारा basic topic हमें कहां लेके जा रहा है वो हम देखते हैं चलिए सो मैं चाहूंगा आप सब का ध्यान यहां पे हो और आप सब के लिए मैंने यहां पर illustrations को फुड़ा सा बढ़ा किया है जिससे मैं आपके 27,300 है मेरे पास दो balances दे रहे के current account के बट प्रीज ध्यान दीजेगा यह दोनों balances सॉरी आज एक 20,000 है एक 5,000 है 27,000 वाला closing stock का था सो एक balance credit में एक balance debit में तो जहां पे उसको वहीं पे लिखना सो हमारे partner का नाम है जय विजय यहां मैंने लिखा जय यहां लिखा जय यहां लिखा विजय यहां लिखा जय यहां लिखा विजय अब किसका है भईया credit में जय का है credit में 20,000 तो जय का credit में लिखे 20,000 और दूसरा Mr. Vijay का debit में 5,000 तो Mr. Vijay का debit में लिखे 5,000 दोनों होंगे हम रखना अब स्टार्ट करेंगे हमारे सबसे पहला एड़स्मेंट है प्रीपेड इंशॉरेंस रूपीज चलिए इंशॉरेंस प्रीमियम को हमें प्रीपेड करना है हमें इंशॉरेंस को माइनस करना पड़ेगा आप द principle सबसे पहले अच्यॉरेंस सबसे बेंसे इस सब्सड इंशॉरेंस हमने प्री पेड इंशॉरेंस किया है यहां पर कितना किया है 200 रुपय का हमारा एसेट हो गया यह प्री पेड़ इंशॉरेंस आपको दिखा है ठीक है फाइन चलिए यह हो गया मेरे अजस्मेंट नगुवन क्वेशन नहीं दिख रहा हो टेक्सबुक लेकर बैठो यार कमान नेक्स वन जै विड्रॉव गोड्स तू थाउजन फ्रम बिजनस फॉर इस पर्सनल यूज ने दो हजार के कुछ विड्रॉव किये है अपने पर्सनल यूज के लिए मतलब वो drawings हो गया drawings हो गया तो भाहिया यहां लिख देंगे हम drawings में कितना विडरॉव किया है जै ने जैने विड्रॉव किया है 2000 का तो 2000 आ जाएगा जैए के account में debit मैंने कहा था minus हो तो debit plus हो तो credit और जै लेके गया goods लेके گया मतलब हमें trading trading account में effect दिना पड़ेगा तो चलिए पहले trading account का balance कितना है सो हमारे पास balance रा credit trading account का 30,900 यह हमने लिख दिया trading account का हमारे पास balance है और यह revised trading account इसके bracket में revised दिखना ना भूलें trading account का balance है 30,900 और हमारा partner goods घर पे लेके जाएगा सो वह हो जाते हैं हमारे लिए drawings और इसका दूसरा effect आएगा वह हमारे purchases से minus हो जाने चाहिए सो चलिए भाया हमारे पास purchases दिये वह है नहीं है question में कुछ नहीं दिया है सो हम सिधा का सिधा चाहें तो इसको purchase में से less करना हो मतलब आप चाहो तो debit में purchase में से less करो या चाहो तो credit में दिखा तो भी चलेगा दोनों में जो आपको अच्छा लगे चलेगा question में अगर purchase के बारे में हां या next adjustment ही है सो हम यहां पर लिख देते एक बार के लिए purchase के adjustment है हमारे पास सो हम लिख देंगे आपर drawings हमारा 2,000 वह एक बार मैंने लिख के छोड़ दिया उपर purchases आने वाले कुछ purchases unrecorded है वह आने वाले है इसलिए उनके लिए मैंने जगे छोड़ दिया tension मतलेना purchases आने वाले है डोन परी चली फिर आगे बढ़ेंगे हमारे third adjustment पे हमें कहा गया goods of 4,000 purchased on credit which is not recorded in the books चलिए वह यह चार हजार के purchases को हमने record कर दिया trading account में debit में ठीक है और purchases record नहीं है मतलब भाईया creditors में भी entry आनी चाहिए क्योंकि वह हमारी liability भी होते है purchase के entry क्या होती है purchase account debit to creditors मतलब liability में लिखना पड़ेगा 4,000 रुपे चलिए डूबते भाईया कहा है balance sheet balance sheet से पहले हमें निकालना पड़ेगा हमारा creditors का balance कितना है हमारा creditors का balance है 12,000 वह यहां लिख देंगे balance sheet में हमारे पास creditors थे sir 12,000 के उसके अंदर भी हमारे कुछ unrecorded purchases 4000 तो हमारे creditors total हो जाएंगे अब 16,000 के कितने होगे भाईया हमारे creditors होगे 16,000 के 12,000 थे 4,000 unrecorded है मतलब मेरे total creditors हो जाते है 16,000 के इसके साथ साथ मेरा adjustment number 3 भी खतम हुआ राइड चलिए आगे बढ़ेंगे adjustment number 4 right of 400 is bedded and provide 5% on bedded reserve चलिए भाईया हमें 5% bedded reserve बनाना और 400 रुपे हमें bedded देने हैं पहले चेक करो भाईया balance sheet में data कितना है balance sheet में data 18,400 का चलिए balance sheet में हम लिखना चालू करेंगे तो हम यहां लिखेंगे हमारे पास data है 18,400 के जिसमें से कुछ bedded हो गया हमारा 400 रुपे का तो हमारे पास data बचे 18,000 के जिसमें हमें उस पे बनाना है bedded reserve 5% के हिसाब से 900 रुपे और net 17,100 बहार आ जाएगा दिख रहा है कि मैं सामने आ रहो नहीं में नहीं आ रहा है तो हमने क्या क्या 18,400 हमारे डिटर्स थे उसमें से हमने bedded minus का 400 रुपे और हमारा bedded reserve बना रहा है 5% 18,000 का 5% 900 रुपे और net हमने पिया पीनल में सो हम करने वाले है bedded old plus bedded new plus bedded reserve new and minus bedded reserve old राइट बच्चा हमें ये पूरा का पूरा लिखना है bedded old plus bedded new plus bedded reserve new minus bedded reserve old पहले new वाले देख लो नया bedded 400 रुपे लिख दिया नया bedded reserve 900 रुपे भया वह भी लिख दिया अब पूराना bedded reserve दिया वाइट trial balance में 1000 का तो भया वह लिख दो और पूराना bedded भी दिया वाइट trial balance में 200 रुपीज का वह भी लिख दो तो क्या करेंगे अब पहले 3 को प्लस मतलब 200 प्लस 400 600 प्लस 900 पंदरा सो माइनस हजार तो net amount आप का जाएगा यहां पे 500 रुपे हैं सो हमेशा ध्यान दिजेगा बच्छा लोग जब भी budget का point दिया हो आपको लिखना है own no, क्या लिखो गया, own no, bed rate old, plus bed rate new, plus bed rate reserve new, minus bed rate reserve old, please make sure, this is very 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 important, right, आगे बढ़ेंगे हम लोग, adjustment number 5, there is no need of discount reserve on data, okay, हमने पहले कुछ discount reserve बना के रखा है, कितना बना के रखा है, हमने बना के रखा है, 480 का, अब उस 480 के discount reserve, sorry, 380 का, उसकी कोई जरुवत नहीं है, उसकी जरुवत नहीं, मतलब भया, फाइदा हो गया, फाइदा हो गया, मतलब P&L में credit कर दो, कितना credit करेंगे, जितना discount reserve था, तो discount reserve हमने credit कर दिया, 380 रूपे, क्योंकि भया, अब तुम्हारी जरुवत नहीं है, तो discount reserve हमने कर दिया credit, 380 रूपीस का, उसके बाद में, last adjustments और एक, depreciation लगाना, planted machinery पे, 20% और furniture पे, 5% चलिए, भया, लगा देते हैं, तो सबसे पहले question में देखे, planted machinery है, कितनी, balance sheet में लिखेंगे हैं, तो हम देखने वाले, हमारे पास machine है, 20,000 का, चलिए, और हमारे पास furniture है, 5,000 का, चलिए, ठीक है, तो भया, machine हम दिखेंगे सबसे पहले, हमारे पास machine है, 20,000 की, उसके डेपरी कितना लगाने को कहा गया question में, 20% तो minus depreciation, depreciation हो जाएगा, 4,000, और net amount बाहर आजाएगा, 16,000, वैसे हमें दे रखा furniture, furniture हमें दे रखा है, 5,000 का, उस पर डेपरी लगाना है, सिफ 5%, बिच्छा, तो डेपरी हो जाएगा, 200 रुपए, 250, और net बाहर आजाएगा, 4750, ठीक है, चलिए, ये दोनों depreciation पे, P&L में में आएगे, तो P&L पे हम लिख देते हैं, यह रहा हमारा P&L account, यह हम लिखेंगे, डेपरी, किस-किस पे लगाने हैं भई, डेपरी, मशीन पे लगानी है, 4,000, और furniture पे लगाना है, 250, और net amount 4250 बाहर आजाएगा, प्लीज, आप पूरा लिखेगा, M और F मत लिखेगा, मेक इट फॉल, मशीनरी, 4,000 and furniture, 250 रुपीज, प्लीज, अच्छे से पूरा लिखते रहेगा, मेरे पास space shortage, इसलिए मुझे initials में लिखना पड़ रहा है, आप लोग ऐसी गलती नहीं करेंगे, exam से आपके right बचा, इसके साथ साथ हमारे सारे के सारे adjustments समापत हुए, इन शॉर्ट हमारा पूरा का पूरा सम खतम हो गया, बट फिर भी एक बार उपर वाले के लिए हम चाहें तो भईया, hidden adjustments चेक कर लेते हैं, hidden adjustments है, question में yes sir, पहला hidden adjustment दे रहा है, factory on lease, हमने 30,000 के building को lease पे ले रखा है, और lease खतम होने वाला 31,3,2021 को, हम बैठें अभी 31,3,2017 में, right, lease खतम होने वाला 31,3,2021 को, तो चलिए भईया, lease कितने साल के आपको निकालना पड़ेगा, तो हमने देखा हमारा lease है, 5 साल का, मतलब हर साल का lease rental होगा, 30,000 divided by 5, मतलब 6,000 उपे, तो आपको हर साल 6,000 write-off करना है, तो पहला आप effect देंगे balance sheet में, balance sheet में आप लिखने वाले हैं, lease, bold, factory, कितना है भईया, factory, 30,000 का, और minus इस साल कितना write-off करना है, 6,000 उपे साल write-off करेंगे, net lease बचेगा हमारा 24,000, और जो 6,000 ने write-off किया है, बच्चा, ये हो गया हमारा expense, so आजाएगा P&L account के अंदर write-off of lease, कितना है भईया, lease के return-off हमारा value, 6,000 रुपे का हमने lease को write-off किया है, so please write-off lease आपको करना पड़ेगा, lease को return-off करना पड़ेगा, 6,000 ते, this is hidden adjustment number 1, और एक hidden adjustment और है, और वो दे लेखा है, loan of partners Vijay, और ये amount है, loan of partners Vijay की credit में, मतलब Vijay ने हमें loan दिया है, चलिए Vijay ने कितना loan दिया है, भईया, Vijay ने loan दिया है 30,000 रुपे का, और हमें Vijay को interest देना है, 30,000 रुपे पे interest कितना देना है, वो जब भी नहीं कहा हो, हमें पता है कि partners loan पे by default 6% देना पड़ता है, तो 30,000 रुपे होता है, बट यहां पे 6 मेने का देना है आधा, मतलब हमें 900 रुपे का interest देना है विजय को, तो चलिए Mr. Vijay हम आपको 900 रुपे का interest देने वाले हैं, तो चलिए विजय जी को 900 रुपे का interest देना है, तो पहला effect आजाएगा हमारा balance sheet में, हम लिखेंगे यहां पे क्या नाम है पार्टनर का विजय है, तो हम लिख देंगे विजय लोन, कितना है विजय लोन आपका, 30,000 का लोन है आपका, प्लस आपका interest कीतना out signing है, out signing interest नौसो रुपे का, आपका लोन हो गया 30,900, और यह interest जो देना बाकिए वह हमार expense है, तो interest on loan कर देंगे, हम जो हमें देना बाकिए पियनल अकाउंट में, 900 में वहिया हमारा expense है, पियनल में हमने debit में लिखा, interest on loan 900 रुपे, और विजय के लोन 30,000 में 900 प्लस कर दिया, तो विजय का लोन हो जाएगा 30,900, और इसके साथ साथ जहां तक मेरा नजर जा रहा है, हमारा adjustment खतम हो गया है, hidden adjustments भी सारे खतम हो गये हैं, और नीचे दिये में main adjustments भी सारे खतम हो गये हैं, इसके साथ हमारा illustration number 2 finished, copy paste आप करोगे, बाकि उठा उठा के लिखना है, capital का balance, same to same, balance sheet में लिख दो, cash का balance लिखना है, आपको current account का balance लिखना है, fixed deposit लिखना है, data वगेरा तो आ चुका है, तो जो नहीं आया है, खाली उठा उठा के पटक दो सर्थ, सब easy है, बहुत easy है, total करना है, balance करना है, आपका काम तवाम हो जाएगा, I'm very very sure, आपको समझ में आ रहा है, और आपके लिए खुशकवरी की बात यह है, कि मैं बहुत जल, बहुत जल, गुजराद बोड़ वालों के लाइफ बैचेस ले रहा है, just waiting for a few more students to join, और बच्चे आजाए हमारे चैनल पे, तो हम फिल लाइफ बैचेस लेना स्टार्ट करेंगा, आपके लिए लाइफ आके पढ़ाएंगे गुजराद बुड़ को, मैं कोशिश करूँगा कि अगर थोड़े लोग बढ़ जाएंगे, थोड़ी हमारी फैमिली बढ़ी हो जाएगी, तो मैं एक आध बार आपके पास संडे को पहले आके दिखूँगा, अगर संडे को आप लोगोंने इंटरेस लिया, आपको मज़ा आया लाइफ पढ़ने में तो सरफिर्मेंट डेली बेजिस पर आपके लिए रोगो जाऊंगा यहां पे, और आपको लाइफ पढ़ाना भी स्टार्ट करूँगा, यह भी बहुत जल्द मैं करने वाला हूँ, पट फिलाल के लिए रिकॉर्डेट से काम चलाइए, पट प्लीज अपने दोस्तों को ज़रूर बताइए, जितने जनों तक हमारी बात पहुँचेगी, जितने लोग हमारे फैमिली में जूडेंगे, उतना ज़ादा मज़ा मुझे आएगा, राइट बचा, तो चलिए, यह हो गया हमारा illustration number second, पूरा का पूरा illustration वैसे तो आपको visible है, जहां तक की मुझे लग रहा है, हाँ विजए visible है, ठीक है, तो चलिए, illustration number second, आप लोग इसके बात का आप खुद करेंगे, खाली उठा उठा के पठकना है, illustration इसलिए पूरे करवाने के जरूत में exercise होगी, तो मैं पूरा करवाना को डोन परी, illustration में ज़्यादा नाइम दूँगा, तो exercise रह जाए गया, चलिए, तो फिलाल आगे बढ़ेंगे हम लोग अपने next illustration पे, that is illustration number 3, चलिए वहिया, आगे आते illustration number 3, वह भी मैंने आपके लिए पूरा तयार करके रखा है, आपको कोई load लेना नहीं है, सो मैं चाहूंगा, illustration number 3 पे आपका ध्यान रहे, मैं आपके लिए थोड़ा सा पहले page बढ़ा करता हूँ, मैं आपके लिए कोशिश करता हूँ, कि आपको यहाँ पे थोड़ा अच्छे से दिखाई दे, चलिए, so illustration number 3 में हमें पता चल रहा है, कि हमारे पास दो partner से yes और just क्या नाम है यह बढ़िया, और हमें कहा गया है उनके लिए कुछ adjustments करने है, question में यह नहीं बता है कि हमें कौन से कौन से accounts बनाने है, तो हमने एक बार हमारे हिसाब से हमने हमारी उध्धी लगा के यहाँ पे बना दिया है trading account, pnl account, pnl appropriation account, capital account और balance sheet तो यहाँ पे मैंने एक बार मेरी पूरी समझदारी यूज करके आपके साथ में पूरा का पूरा format trading कर दिया है trading account बना दिया है, clean account बना दिया है, appropriation बना दिया है, capital account बना दिया और balance sheet बना दिया है चलिए as always मैं जैसे की बोलता हूँ आपको capital account का balance लिख लेते हैं पहले इसके साथ मैंने ओपनिंग balance लिख दिया है, अब हमारा काम रहेगा, पहले main adjustment, उसके बाद median adjustments, hidden adjustments एक है, दिख रहा है investment वाला bracket जहां दिखेना है वहाँ पे account है तो अगर आपको trial balance में कोई भी bracket डिख रही है, यह मतलब समद लेना कुछ इन्होंने चुपाया है हमसे और हमें धूंड के निकालना है, खोद के निकालना है, तो चलिए, start करेंगे हम लोग हमारे basic adjustments के साथ में, आपके सामने आपकी book होनी चाहिए, अगर आपको यह question मुझ पाते हैं, उनको याद हो जाएगी या किताब लेके बैठेंगे तो ज्यादा मज़ा आएगी पढ़ने में, ओके तो बचा लोग, let's start with a job right now, हम अपना काम चालू करेंगे, illustration number 3 हम कर रहे हैं, जिसके अंदर करीबन 9 adjustments हैं, my god, बहुत जादा है, exam में normally इतने adjustments नहीं आ बात होते हैं, बच्चे यह समझते हैं, यह हमने topic रट लिया, यह topic हमने solve कर लिया, मतब हो गया, sir, मेरा यह मानना है, accounts में delete करवाने वाले, omit करवाने वाले teachers ललू, कोई भी क्यों नहों, कोई भी क्यों नहों, sir, accounts ऐसा subject है, जो हमें future ready कर रहे है, sir, हम commerce में है, commerce में अगर होके, अगर आप chapter में, accounts के chapters को delete कर रहे हो, omit कर रहे हो, questions को cut shot कर रहे हो, topics को delete करवा रहे हो, sir, I don't feel that you deserve to be a good teacher, बुरा लगे तो लगा लो, यार, लगे तो लगा लो, accounts हमारे खून में होना चाहिए, sir, हम commerce वाले बच्चे है, accounts का कोई topic, कोई sum हमारा बाकी नहीं रहना चाह करवा है, कुछ notes बना के accounts करवा है, उसमें भी आप गिने चुने, sums में भी अगर आप delete करवा रहे हो, omit करवा रहे हो, sir, I don't feel that you deserve to be known as a teacher, बले board exam करवा हो, आप सब करवा हो, क्या फरक पढ़ने वाले, बच्चा दो चीज़ नहीं सिखेगा नहीं है, बले exams वाले कर रहे हो कल के लिए खुद को तयार कर रहे है, right बच्चा, so सारे sums important है, सारे adjustments important रहेंगे, चलिए, start करेंगे हम लोग, हमारे काम से, सबसे पहले adjustment तो बच्चो वाला दे दिया, इन लोगों ने interest on capital 5% चार्ज करना है, interest on drawings 10% for 6 months, अच्छा भईया, इन लोगों ने समझदारी दिखा भी है, drawings के रहे सिद्धा बोली दिया कि भईया, drawings चैमरीने का चार्ज करो, चलिए भईया, समझदारी है, हाली यह drawings में लागों हो रहा है, interest on capital पर लागों नहीं हो रहा है, interest on capital आपको 5% देना है, हमारा interest on capital ता 50,000 और 40,000 तो, sorry, capital ता 50,000, 40,000, उस पे interest हो जाएगा, 50,000 प appropriation, यहां में लिखूंगा, interest on capital, क्या क्या था भईया, एक पार्टनर का था धाएजार, एक पार्टनर का था 2,000, दोनों मिला के बाहरा आगया, साड़े 4,000, पार्टनर का नाम था यश और जश, ठीक है बच्चा, सो दो effect हो गए, adjustment number 1, खतम, थोड़ा सा वीडियो बढ़ा क्योंकि market value जादा है, चलिए, सो हम लिखने वाले, यहां पर हमारा closing stock, कितना है भईया, closing stock, 12,000, closing stock की दो जगे effect आती है, एक आती है, balance sheet के अंदर, और एक आती है, trading account के अंदर, चलिए तो फटा-फट लिख देते हैं, हमां यहां पर trading account का extract नहीं दिया, पूरा ही बनाना है सो यहां मैं लिखूंगा closing stock, कितना है भईया, 12,000, और दूसरा मेरा effect आएगा, balance sheet के अदर closing stock का, सो यहां भी मैं लिखने वाला हूँ, closing stock, और वो आ जाएगा, 12,000, right बच्चा सो हमें लिख दिया, closing stock हमारा आगया, 12,000, दोनों तरफ effect दे दिया हमने, आगे बढ़ेंगे, adjustment number 3, outstanding stationary expenses 500, चलिए भया, stationary expenses हमारे बाकी है, 500 रुपए के, धूनों stationary expense कितना है, हमें दे रखा stationary expenses, 800 रुपए का, चलिए, आते है, PNL account के अंदर, हमें दे रखा stationary expense, 800, उसमें हमारा outstanding है, 500, so net हमारा बाहर आ जाएगा, 1300, और यह outstanding के मतलब बच्चा, यह liability है, so balance sheet में लिखना न भूले, that is outstanding expenses, outstanding stationary expenses हम लिखेंगे, यहाँ पर outstanding stationary expenses कितना है, बच्चा, 500 रुपए हमने लिख दिया, इसके साथ adjustment number 3 भी खतम, वह भी बच्चों जैसे थे, पहले वाले तीनों बच्चों जैसे थे, एकदम, चोटे चोटे ललू-ललू adjustments है, फिर भी हमने किये है, आगे बढ़ गया, वह question में, 2000 का, तो हम यहाँ लिख देंगे, हमारे पास wages है, 2000 का, इस में से minus prepaid, कितना है भाईया, प्री पेड, 400, तो net amount आ जाएगा, 1600, और हमने advance में कोई expense pay क्या, मतलब वह हमारा asset है, so yes, balance sheet में लिखेंगे, हम लोग prepaid wages, कितना है भाईया, prepaid wages, 400 रुपे, जो हमने balance sheet में लिख दिया है, right, advance में अगर कोई expense pay करें, that is asset for you, तो balance sheet में asset set पे लिखेंगा, so हमने लिख दिया, prepaid wages आ गया, हमारा 400 रुपीज, next one, 4 adjustments होगे, बले-बले एकदम, fifth one, rent receiving advance 200, and discount is receivable, रुपीज 14, हमें rent advance में मिला है, वापस से same effect आएगा, कितना मिले advance में, 200 रुपे, तो भईया, check करो, हमारे book में rent कितना दिया हुआ है, हमारे book में rent, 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 sorry, एक सेगंड, एक बात ध्याल देज़ेगा, rent received है, मतलब income है, तो credit share पे दिखेगा, so हमें rent दे रखा है, 600 रुपे, जिसमें से 200 advance है, मतलब इस साल का नहीं है, तो चलिए, फिर भी करते है, यहा और सार, अगर कोई बंदा आपको advance में rent दे रहा है, मतलब वो आपकी लिए liability है, वो आपकी लिए कर्जा है, क्योंकि वो आपको rent पहले से दे चुका है, आपको उसको, अब उसकी property, उसके assets को आपको use करने देना पड़ेगा, वो आपकी liability है, so rent received in advance is a liability, so balance sheet में आप लिखे discount is receivable, हमें discount मिलने वाला है, कितना मिलने वाला है, 40 रुपे मिलने वाला भी तक मिला नहीं है, so check करो भाया, trading account में, sorry, credit side में देखे हमें discount कितना मिला है, discount मिला 400 रुपे, तो हम यहाँ पर लिख देंगे, हमें discount received 400, plus receivable है 40 रुपे, मतलब total इस साल के हमारी income होगी 440, और discount मि मिलने वाला है, अभी तक मिला नहीं है, मिलने वाला मतलब वो आपका asset है, so आप balance sheet में लिखेंगे, discount receivable कितना मिलने वाला भाया, 40 रुपे का, right, 40 रुपे का आपको discount मिलने वाला है, मिला नहीं है, मतलब वो आपके लिए asset रहने वाला है, इसके साथ मेरे 5 adjustments हो गया है, I have done with 5 adjustments, बहुत easy थे 5, चटे पाएंगे, आरे यार, इस बार फुड़ी मैनत करवाएगा, हाँ, चलिए, करते हैं मैनत, हमें कहा गया है, चलिए, पहले डूमते हैं, हमारी बुक में data कितने हैं, वाईया, data दिख जा, अच्छा, इन लोगोंने customers लिखा है, एक ही बात है, खाली हमें परेशान करना इन है, चलिए, सो हम यहां लिखेंगे, हमारे पास data कितने हैं भईया, आप data मत लिखना, बुक में जो customer लिखना, वही लिखना, गरबड़ी मत करना, सो हम लिखेंगे, यहां पर customers ही, सो हमारे पास customers है, total 29,000 के, इस में से हमारा bed debt हो गया, कितना हो गया, 26600, उस में समय बनाना है, discount reserve, discount reserve कितना बनाना है भईया, तका बता, discount reserve का 2%, तो 2% हो जाता है, 266 into 2, that is 532 रुपे, so 532 का discount reserve बना, और net amount बाहर आ गया, 26068 का, 26068 का बाहर आ गया है, आपका net amount, आपका net amount बाहर आ गया है, बच्चा लोग, don't worry, मुझे पता है, आपको इसको zoom कर के देखने की इच्छा हो रहेगी, कि sir, आपने क्या लिखा है, थोड़ा अच्छे से दिखा दो, लो भईया, आपने सोचा, आपके लिए हाजिर है, मैं थोड़ा सा, इस तरफ हो गया हूँ, देख लीजे, amount, total 29,000 था, 29,000 में से हमने 1,000 सबसे पहले, minus किया, bed rate, बच्चा साथ-साथ, हमारा balance sheet का काम पुरा हुआ, अभी तक मैंने यह नहीं कहा है, कि हमारा सारा काम पुरा हो गया, हमारा सिर्फ balance sheet का काम पुरा हुआ है, हमें अभी तक PNL account के entry देना बाकी है, तो चलिए, PNL account के entry देंगे हम, PNL account के entry पे ध्यान देंगे, बच्चा, PNL account में मै कहा था जब भी ऐसा कुछ आए तो हम लिखते हैं ओनों चाह लिखेंगे भईया हम ओनों चलिए स्टार्ट करेंगे यह रहा मेरा पियनल अकाउंट तो यहां में लिखूंगा बेड़ ओल्ड प्लस बेड़ डेड न्यू प्लस बेड़ डेड रिजर्फ न्यू और माइनस बेड़ डेड रिजर्फ ओल्ड चलिए हमें पता है न्यू वाला बेड़ डेड था हमारा 1000 न्यू वाला रिजर्फ था हमारा 1400 पूराना बेड़ डेड हमें बुक में दे रखा है 400 और पूराना हमें दे रखा है 2000 चले पड़ प्लस करते इसको 1000 प्लस 400 प्लस 148-2000 तो नेट बाहर आ जाएगा 800 तो मेंडिट का काम हो गया डिसकाउंट रिजर्व को चुप चाप डिसकाउंट प्लस कर दो डिसकाउंट अलॉड कितरा दिया वह भाईया डिसकाउंट अलॉड हमें दियावा है 1400 चलिए इसकाउंट लॉड फोरीन अंडेड उसमें इस साल जो हमने डिसकाउंट रिजर्व बनाया है वह प्लस होता है और अगर डिसकाउंट रिजर्व ओल्ड हमारे पास है तो माइनस हो जाएगा तो न्यू वाला रिजर्व है हमारा 532 का ओल्ड रिजर्व दिया वाई नहीं है तो कर दो डैश सो नेट अमाउंट बहर आ जाएगी 1932 राइट बच्चा इंपोर्टन है प्लीज जान दीजएगा बहुत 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 इंपोर्टन टॉपिक था यह एक्जाम में 100 100% पूछेंगे मैं 99.99 भी नहीं बोल रहा हूं मैं बोल रहा हूं 100% पूछेंगे यह उनका फेवरेट है हर स्कूल टीचर को पता नहीं से अजस्मेंट में अलग ही मज़ा आती तो यह एजस्मेंट कमपल सरी लिए आपकी स्कून में पूछने वाले हैं make sure चलिए यह था मे आगे है समझ में आगे बड़ो कुछ नया सिखा हो चलिए फिल भी करेंगे हम इदे रहा मोटर कार कितना है क्वेशन में मोटर कार मोटर कार है बावन अजार उस पे हमें माइनस करना है डेप्रीसियेशन 10% 5200 नेट अमांट बाहर आ जाएगी 46800 यह डेप्रीसियेशन हमार प्रक्शन नहीं है एड्जिस्मेंट दो और बाकिये खतम करके ही दम लेंगे चलिए एड्जिस्मेंट नमबर 8 गुड्स वर्थ रुपिस 2000 डिस्ट्रॉइट बाइफ इंशॉरेंस कमणी एड्मिटेट क्लेम ऑफ 800 रुपए हमारे गुड्स डिस्ट्रॉइब हुए 2000 के 80% इंशॉरेंस कमणी ने क्लेम तС एडिपर अaborशनिट का मतलब बाइस सोला रुपए हमारे गुड्स गए है Colin हॊए hurtliche दो चलिए मैं लिका यहाँ पे सबसे पहले लिकुए मेरा पफीर ने इस By जल जाते हैं उने माइनस कर दो कितने के गुड़ जल गए हैं भाईया हमारे गुड़ जल गए हैं 2000 के उसे हम लेस कर देंगे ठीक है अब इंशॉरेंस कमपनी कितना देने वाली है उसे 1600 मांगता हूँ इसलिए तुम मेरे लिए एसेट हो इसलिए पहले शीट में मैंने एसेट चर्ण में लिखा है इंशॉरेंस कमपनी मैं आपसे 600 मांगता हूँ बहुत से इंवल एडजस्मेंट था दो अजार का स्टॉक था जल गया तो पॉर्जिस में से माइनस 1600 कमपनी देगी तो इसलिएंस कमपनी ऐसे डेटर बन गई है और 400 हमारा मुक्सान हो गया पी एडजस्मेंट हो गया है आखरी एडजस्मेंट बचा है मैनत लगाए रखिए 10% कमिशन इस प्रॉफिट आफ्टर डिड़क्शन आफ कमिशन फ्रम दा प्रॉफिट यह लगा इडजस्मेंट करते हैं आपए नेटर प्रॉफिट और प्रॉफिट आगया है छो कि मुझे on runs जो कि आ गया था 400 और 200 टोटल बाहर आ गया हमारा 600 interest on capital हमें पता है अब आपको इतना balance करना इसका answer निकालना है तो मतलब आप क्या करोगे credit वाले item को plus करोगे that is 40,248 plus 600 मतलब हो जाएगा 40,848 उसमें से आप 4,000 माइनस करोगे तो आपको मिलने वाला है 36,348 ठीक है भाईया अब इस पर आपको commission देना है 10% after charging so into 10 divided by 110 तो आपका answer आएगा 3304 यह हो गया आपका commission यह commission आ जाएगा यहाँ पर that is commission to Mr. Josh Josh को हम commission देंगे 3304 और उसका working मैंने यहाँ पर आपके लिए करके रखा है वो commission कैसे लाया हूँ उसका working मैंने किया है क्या करने का बाकि सारी entry कर डालो यह सबसे last minute करना यह adjustment जब पूरा trading account बन जा है पूरा PNL account बन जा है PNL account का net profit लिखिए आप उस net profit को transfer की जा appropriation में फिर drawings plus करिए capital minus करिए जो amount आईगी calculator पर उसको into 10 divided by 110 करोगे तो आपको मिलेगा जश का commission 110 इसलिए किया है क्योंकि इन लोगों ने कहा है after charging such commission 11 में मैंने पढ़ाया था आपको before charging होगा तो divided by 100 होगा after charging होगा तो divided by 110 होगा मैंने आपको logic भी इसका समझाया था नहीं आदे तो भाईया फिलाल जाने तो बहुत नेट हो गया है तो आप फिलाल के लिए समझ लेना जब भी कहा जाएगा after charging such commission जो भी net amount आएगा उसका 10 divided by 110 करना मैंने आपको working बना के रखा है अच्छा अच्छा रुकिये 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 हमारा एक adjustment रह गया है जो मेरे last के लिए छोड़ा था शायद नेरी तरह आप exam में भूल मत जाना वच्छा और वह adjustment था हमारा provide 5% interest on sorry 5% budget reserve on data हमें 5% reserve बन राइट सो लिख दीजे चले हमारे नई balance sheet के अधर यहां पर हम लिख देंगे हमारे पास data is 45,000 उस पर हमें बनाना है bad debt reserve जो की होता है 5% which is 2250 net amount बाहर आ जाएगी that is 42250 42750 राइट सो इस तरह से हमने क्या किया हमने सबसे पहले budget reserve बना दिया कितना budget reserve बनाया बच्छा हमने हमने budget reserve बनाया 45,000 का 5% right 45,000 का 5% हमें reserve बनाना रहेगा 45,000 का 5% में reserve बना दिया 2250 यह हमारा reserve हो गया यहां ठीक है अब क्या करता है अब आपको इसका पूरा का पूरा बनाना पड़ता है P&L के अंदर एक format चलिए format मैं आपको याद कराना चाहूंगा बहुत important इसलिए format लि करेगा रहे तो चलिए यहां पर आपको लिखना होता है oh no yes क्या लिखेंगा oh no मतलब इस तरह से बैड़ेट old प्लस बैडड़ेट नू प्लस बैड़ेट रिजर्व नू माइनस बैड़ेट रिजर्व ओल ये format हमेशा लिख देनेगा है इसको हम बोलते हię oh no क्या बो ला इसको ओ-h bond बैड़ेट नू माइनस बैड़ेट रिजर्व ओन नू याद रह जाएगा है को old मतलब होते है जो trial balance में दिया हो और new मतलब होते है जो adjustment में दिया हो मुझे new वाला bed date दिया नहीं है बड़ मुझे new वाला bed date reserve दिया है कितना दिया है भाया मुझे new वाला bed date reserve 2250 चलिए old चेक करें का trial balance में हमारे पास bed date या पुराना bed date reserve है ये सर पुराना बेड़ेट रिजर्व हमें दिख गया वो है 700 रुपए चेक करें किया हमारे पास ट्रायल बिलेंस में बेड़ेट भी है हाँ बेड़ेट भी है यह रहा बेड़ेट है हमारे पास 400 रुपए तो जो भी था हमने सब लिख दिया 400 प्लस 2250 करके 700 माइनस करके ने पास एजस्मेंट के बाद में आगे सम करने लग जाते हैं एक एजस्मेंट भूल जाते है और आपकी बैलेंशीट भी टैली हो जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने गरबड़ी की है इसलिए ज्यान रखे कि छोटे मोटे मार्क्स करते रहें पेपर में जिससे आपको गलती होने के चांसे नाओ ठीक है तो चलिए इसके सासत हमने हमारा पूरा का पूरा इलस्ट्रेशन हमें वन के सारे एजस्मेंट्स यहां पे कर लिये हैं मैं प्रिज्यूम करता हूँ कि आपको सारे के सारे एजस्मेंट्स अच्छे से समझ में आ गए हैं राइट जब तक कि मेरा आक मानना है मैं यह शौर हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा ठीके बच्चा comment section आपके लिए है 100% comment section में लिखिए आपके अगले question का solution लेके मैं 100% वापस आपके पास आने वाला हूँ तब तक के लिए बाबाई